और अब भिलाई की चर्चा करेंगे जहां पीलिया का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है। कोई वैवस्था निये पेड़ भी साल में एक बार काटते हैं तो वहीं पुरा फेला के गंदगी करके चले जाते हैं। बीच में पता चला उसमें ब्यस्पी वाले में गंदा पानी आ रहा है। उसी को बच्चे लुग पीए तो उस वज़े से भी मार पड़े हैं। किता डर रखता है अब उब सब पता नहीं है। चेक करने के लिए देखे तब पता चला है हम लोगों को वहीं पर दिक्त आप पानी से आप पानी उसको देखेंगे जी आया है तो पानी अब दूसरा पानी कोई है ने कि पी नहीं है उसी पानी को नगर निगम भिलाई के वाड करमा का 38 में पीलिया की दस्तक होने से लोगों में हड़कंप मचा हुआ है आपको दिखाना चाहूँआ कि वाड 38 में यहाँ पर मैं मौझूद हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लोग किस तरह से पानी बर रहे हैं क्योंकि जो नगर निग गया हुआ है वो फूटा हुआ है वहाँ से पानी भर रहे है यहाँ शित्री पार्शित हम उनसे सीधा बात करेंगे पीलिया की दस्तक हो गई है आप देखे पहले डाइरिया फिर पीलिया और किस तरह के प्रयास से भी चल रहे हैं देखे अमरित मिशन और जल आवर्धन य आप पानी नहीं पहुंच पारा है विलाइन गर निगम के चेतर में कुर्सी पार चेतर में यहां के लोगों के लिए दुरभागी जनक अंदेखी है और लापर वाई है प्रशाषन की कि लोग गंदा पानी पीने पर मजबूर है और लोगों को अब इसके लिए अगर जल् या 캇 से आपकत किससे वहरते हैं हम लोग सबस्क्राइए लोगों कि मजबूरी है लोग कर दिए बेर सब्सक्राइब करने येस्पे कीपने को मजबूर है नगर निगम ने जो वाइदा किया था नगर निगम का ये दाई तो बनता है कि लोगों को सुक्ष पेजल उपलब्द कराया जा लेकिन आज नगर निगम अपने ही लोगों को सुक्ष पेजल उपलब्द नहीं करवा पा रहा है और यही वज़े है कि आज यहां के लोग लग तरपाव पसार रहा है ऐसे में निगम प्रिशासन किस तरह का कारी करता है न्यूज 18-36 गड़ के लिए भिलाई से मिखले इश्ठाकोर राइपूर से एकली पड़ी खबर जहां करमचारी एक बार फिर से आंदोलन किराब पर है पहली बार करमचारी संग के इतिहास में ऐसा हो रहा है कि करमचारी मंगाई भत्ते की मांग को ले करके आंदोलन करने जा रहे हैं इसी कड़ी में साथ जुलाई को एक दिवसी सामुही कावकास देने का नेड़े प्रदेश के करमचारी हों ने लिया है और यदि इसके बाद भी मंगाई भक्ता और लंबित मांगो की पूर्ती सरकार द्वारा नहीं की जाती तो साथ एक अगस्त से पूरे प्रदेश के करमचारी अनिस्चित काली रामदोरन पर चले जाएंगे ओर आजदाली राइपुर में आज बीजबी के नेता और कारकरता आपस में भीड़ गए आपस में बीजेपी के नेता और कारकरता भीड़गा है वाट चोवन का ही पूरा मामला आपको बताएं कि विवाद का वीडियो भी लगाता रवारल होता जा रहा है दोनों पक्षों के लोग थाने पहुंचें थाने में पूर विधायक नंदे साहू ने मध्यस्ता कराई है तिकरा पारा था ना शेकरमार कमा प्राइब देखें बीजेपी नेता और कारकरता जेमें पर कबजे कुले कर आप देसाओ और अब दुर्ग से अगली बड़ी खबर जहां मिच्छा की सभा पर सेंभू पेश्च बखेल ने तन्सकसा उन्हें उन्हें कहा है कि सभा में मुश्किल से 15,000 की भीड रही होगी बीजेपी पूरी ताकत लगा कर भी भीड नहीं जुटा पाई लोग महेंगाई और बेरोस्कारी से तरस्त हैं बीजेपी के पास ना किसान ना जवान ना ही आदेवासी हैं अपर कैसे दुर्ग संभाग को जीतने का दावा करते हैं पूरी ताकत लगाने के बाद भी 15,000 मा अधिक तम उतने ही रहा होगा उससे अधिक भीड नहीं थी अब पूरी ताकत लगा लिए इसका मतलब यह है कि भीड जुटाने में भी पसीना आ रहा है क्योंकि लोग महंगाई से विरुजगारी से तरस्त हैं और केंदर सरकार लगातार उपे अच्छा कर रही है आज गैस सिलेंडर 1200 रुपिया हो गया खात कीमत अब खेती किसानिक दिने महंगाई चरम पे है खेती लागत आधी हो गई जबकि आयद हुगूने करने के बाद कही थी वह आदा हो गया और यह ट्रेनी जो चलती थी बंद हो गया कितने ट्रेने बंद हो गया तो इससे आम जनता इसे परसान है और इसके में भीड नहीं आ रही है यह तो राश्ट्री इस तरके विभिन राजनितिक दल के नेत रहा के बाद भावमत आती है तो रहूल जी बाळनांती बने। अब इस पहले 15 सीट जीते थे, 14 हो गया, अब 13 रागे है राज़दानी राइपूर से एक लिए बड़ी ख़बर जहां केंद्री मत्री के रराथ सिंग की तरफ सिख बयान सामने है उनकी तरफ सिखा के कि कॉंगर्स हमेशा राम पर सवाल खड़े किये राम के हस्तित्वक को सुईकार ने से इंकार किया और आज हो कहँ रहे है कि कॉंगर्स पार्टी ने पूरी जिंदगी राम के अस्तित्वक को सुईकार ने से निंकार किया आजू कह रहा कोशिल्या हमारी बहन है राम मेरे भांजा है एक मामू भांजा कंस और किर्शन भी था किंदी मंती जिजाज सिंग का दिया गया ब्यान बेहर या पत्ति जनक है भारती जनता पार्टी के अज्ञानता और तस्री चरित को परशित करता है माता कुशल्या को 46 बिठिया कांग्रेस नहीं बताती है वो 46 बिठिया थी भांजा करके पर सियास तेदय के कहन की जनता का अपमान किया और 36 गड में एक पार फिर से धर्मांदरन की मुद्दे पर सियासत तेज है बाज़पाने सत्ता में आने पर धर्मांदरन के खिलाफ कानून बनाने का बड़ा दाओ खिला है लेकिन इस भी सबसे दादा सरकर्मी बड़ी है विश्व हिंदू परिश्वत की बैठक से इस बैठक में विश्व पी ने धर्मांदरन, लबजिहात, मंदिर और गौह हत्या जैसे मुद्दो को लेका रभियान चलानी की रणनीती बनाई है बीजेपी और हिंदू बादी संगठन धर्मांदरन के मुद्दे पर कॉंग्रोस सरकार को घेना चाहते है वहीं सियम भूपेश बखिल ने पूछा है कि अपनी सरकार के दौरान बीजेपी धर्मांदरन के खलाफ कानून क्यों नहीं लेकर आई, लागू क्यों नहीं कर पाई मंत्री कवासी लख्मा ने तो यहां तक कह दिया कि अगर भूपेश बखिल के सरकार में धर्मांदरन का एक भी मामला अगर साबित हो जाए तो वो राजनीती थ्याग देंगे पक्षपात पूर्ण एक डिस्क्रिमिनेटरी ऐसी गतिविदी है क्योंकि किसी भी मजजिद या चर्च के उपर सरकार का नियंतरन नहीं है तो यह पक्षपात पूर्ण व्यवार केवल हिंदू मंदिरों के साथ हो रहा है धर्मांतरन रोकने के लिए योग्य प्रकार के कानून लाने का विशेय है या लव जहाद की जो घटना है बढ़ रही और जिहादी हिंसाओं की घटना जो बढ़ रही है है सवाल इस बात का है कि 2006 में रह्मां चिंग के सरकार ने धर्मांतर के कानून लाज़ा है वो आस्तर के लागू क्यों नहीं कर पाया है शेय से लेकर 18 तक उसके सरकार थी केंदरे में उसके सरकार थी क्यों लागू नहीं कर पाया है और भार, भार जातता हूं तो इसके शाथांकार में ज्र्ज मने झालते हिए, घरमांतर हrän है स्टमाति कोई मुद्धा ही नहीं कि चार साल में दर्मांतर कई नी हुआ है, एक अद्वी नी हुआ है, अगर एक अद्वी भी हुआ तो मैं इस्तिपाद उगराद भी चोड़ा, कोई सेलेंटर ने जाया थी, मैं बिलनोर को सेलेंटिया था, तुम इस्तिपाद हो या, मैं दूँगा, चलो बसता है, ये पंद प्रती बंधात्मक कारवाई की है, पोलिस राजस्वेभा को पत्र लिखा है, जमीन विवाद की निप्टारे के लिए पत्र लिखा गया है, शेरु असलम का वीडियो लगातार वारन हो रहा था, उसके बाद अभी कारवाई, किसान को धंकी दे रहा था, शेरु असलम सरकंडा थाना छेत्र में एक किसान उमेंद्र राम और युवा कॉंग्रेस शेहर अध्यक्ष शेरु असलम का एक विवाद का वीडियो वाइरल हो रहा है, जिसमें ये दिख रहा है कि जो शेरु असलम है, वो जो किसान के साथ है, वो बहस कर रहा है, और इस वीडियो को सं अभी सरकंडा पुलीस कारवाई कर रही है और साती साथ दोनों पार्टीज को हिदायत दी है कि दोनों ये जमीन संबंधी मामले में अभी दूर रहे और यता स्तिती बरकरा रहे और साती साथ पुलीस ने एक प्रतिवेदन राजिस्वेभा के लिए त्यार किया है कि ये जो जमीन संबंधी मामले है उसमें जल से जल सिमांकन हो ताकि ऐसी स्तिती पुन निर्मित ना हो वहीं इस मामले पर सियासत भी गर्मा गई है बीजेपी प्रदेश रद्यक शरुन साओ और नेता प्रतिपक्ष नारायन चंदेल ने कॉंग्रेस सरकार पनिश्वाने साथा बीजेपी ने कानुन रवस्ता पर सवाल उठाए है जब ये कॉंग्रेस ने कहा कि पार्टी इस मामले की जाच करेंगे सोशल पीडिया में जो वीडियो वाइरल हो रहा है यूद कांग्रेस का जिलत्यक सेरु असलम जिस प्रकार से एक भोले भाले किसान उमेर्द साहू को जमीन हडपने के लिए धंकाते हुए दीख रहे हैं उठा लेने की धंकी दे रहे हैं ये बताता है कि किस प्रकार से राज्य में तालीबानी सासर चल रहा है तालीबानी हरकते चल रही है उमेर्द साहू का इस प्रकार का वीडियो वाइरल हुआ है ये बताता है कि प्रदेश में कानून बेवस्था कि सिति क्या है और राज्य की भुपेश बखेल सरकार 36 गड़कों किस दिसा में लेकर ज जितनी दबंगाई है हम यूवाट कांगरेस के साथियों का देखने को मिल रहा है किसान की जमीन को अब किसान की जमीन को भी ये लोग नहीं छोड रहे हैं नहीं देखें मेरे पास 36 गड़ प्रदेश कांगरेस कमिटी के पास ऐसी कोई सूचना नहीं मिली है ना ऐसी कोई सिकायत है नहीं मिले अगर कोई सिकायत आएगी तो उट पे हम लोग जाज भी कराएंगे आखिर हकिकत क्या है अंबिकापूर की अप्चेट से करेंगे जहां जंगल से बठक कर गाउं में भालू कोशाया है और भालू के आने से ग्रामिनों की बीच दैश्वत्त माहोले ग्रामिनों मिलकर जंगल के और इस भालू को खदेडा तस्पीरां देखे सोशे मीडिया पर यह तस्पीर लगातार वारल होती वी लुन्डरा वन परशेत्र के ग्राम बगदरी में भालू पुसाया ग्रामिन आपको नज़र आ रहेंगे जो कि इस भालू को ग्रामिन ने कोशिश कर रहे थी कि जंगल के और खदेड सके वने भाग को भी सूचित किया गया है और अब देखे 25 सेकिंड ने खबर कल सुख्मा जिले के तौरे पर रहेंगे सेम भूपेश बगिल माता राम रामिन मंदर में करेंगे पूजा चिना प्रदेश के पहले रॉक कार्ड़न का करेंगे उठागर राइपुर में सियम्भू पेश बगिल की घर पहुंचे मितान, सियम्भू पेश बगिल ने धर्मादरन कानून को लेकर बीजेती पर बोला हमला, बीजेती के समय में ज्यादा च्रच बनी, बीजेती एडी के भरोसे लड़ रिये चुना राइपुर में पंडी जवारलाल नेरू स्मृती, ट्रिकिद्सा महावी देले पौंचे मुखमंतरी, राजवेत सिवा धिकारी संकी सम्मान, समारो को लिजेती दुरुग में रानी दुर्गावती बलिदान दिवस समारो कॉर्ड महासभाद धमधा गड़ में किया गया आई धमतरी में कॉंग्रस के वधान सबस कर ये प्रशीक्शन चेवरकाय जएं, टीसी सी चीफ मोहनवरकाम हुई शामिल का दोजार टेश ओटोबस की तैयार इमिजिटी कॉंग्रस विलासपुर रहीवा कॉंग्रस के जिला श्रहर अठेक, शेरू अस्लम की दिवंगाई पर कारवाई, पुलिस नेक्स साथ, सोला के तहरत की प्रतिवंदात कारवाई विलासपुर में कॉंग्रस नेता ने किसान को दीधम की, मामले पर प्रदेश देक्ष मोहन मरकाम का बयान, मुझे इस तरह की कोई शिकायक ने लिवा कॉंग्रेस नेता के किसान को धमकाने पर सियास तेव नेता प्रितिपक्ष नाराइन चंदेल ने सरकार पर साथ निशाना कहा यूद कॉंग्रेस नेता किसान की नहीं चूरहे से कॉंग्रस में न्युक्ति पत्र विबाद पर नेता प्रित्पक्ष ने बोला हमला कहा कॉंग्रस की आंतरे किस्ति नहीं छेक, इनकी नेताओं में नहीं संबादों संपर्थ बिलासपुर में यूद कॉंग्रस नेता की गुंडागरती पर सियासतेश बीजेबी प्रतेश टेक्शन रुच्छाव में साधर निश्चाना बोले हमारी सरकार आएगी गुंडों जिहादियों पर चलेगा पूर्टेश राजन गाओं पूर्वल सियंग्रमाग सिंग के इंदी सरकार में पियम होदी के नौबर्श पूरे होने पर आईजित कारेक्टर में हुए शामी प्रतेश की कौंके सरकार पसाथ निश्चाना कांके जिला मेटिकल कॉलेज में बढ़ी मौसमी व्वारी से फीड़ित मरीजों की संख्या उल्टी दस से फीड़ित बच्चों की संख्या बढ़ा 33 गड़ में 3 जुलाई से फिर 16 पर उतरेंगी समविदा करमचारी करीब 45,000 समविदा करमचारी फिर करेंगे आंगी रूँ बिलासपुर में ट्रक में अवैंग परवान करते 20 आप रूपे कीमत की सरई लखडी सब ट्रक ड्रावर मौके से फराल बेल कहना वन पर शेतर पना बुलिटिन में इतना ही देट रहे ही न्यूस इठी